नमस्कार दोस्तों, आजमगढ़ और रामपुर लोकसभा उपचुनाव के लिए बृहस्पतिवार यानी 23 जून को मतदान हुआ। आजमगढ़ की सीट से पहले सपा नेता और यूपी के पूर्व सीएम Akhilesh Yadav सांसद थे, लेकिन विधानसभा चुनाव में जीत के बाद उन्होंने ये सीट खाली कर दी थी। उपचुनाव में जहां सपा की तरफ से Dharmendra yadav मैदान में थे, तो वहीं बीजेपी ने भोजपुरी स्टार dinesh lal yadav उर्फ nirahua को मैदान में उतारा है। मतदान संपन्न होने के बाद nirahua ने अपनी जीत का दावा करते हुए कहा कि अखिलेश ने खुद धर्मेंद्र के साथ खेल कर दिया। पत्रकारों से बातचीत करते हुए nirahua ने कहा कि Akhilesh yadav को यहां से जरा भी उम्मीद होती तो वो यहां जरूर आते, लेकिन नहीं आए। क्यों नहीं आए? क्योंकि उन्हें पता है कि गढ़ टूट गया है और हार तय है। मैं क्षेत्र में घूम रहा था तो लोग मुझसे यही कह रहे थे, उनको और उनके पिताजी को यहाँ से बार-बार मौका मिला लेकिन कुछ नहीं किया, इसलिए अब लोग कह रहे हैं कि हम बीजेपी को सपोर्ट करेंगे। nirahua ने अपने एक गाने का जिक्र करते हुए कहा कि Dharmendra yadav को फरार नहीं लाचार करेंगे। अखिलेश यही कह रहे हैं और इसलिए उन्हें आजमगढ़ भेजा। पहले चाचा shivpal को किनारा किया और जब देख लिया कि आजमगढ़ में मैंने कुछ नहीं किया है तो वहीं कुछ हासिल नहीं होगा, इसलिए Dharmendra yadav को यहाँ भेजकर किनारे लगा दिया। वो अपने आगे ना तो भाई को चाहते हैं, ना चाचा को और ना ही पार्टी के किसी अन्य नेता को। नहीं चाहते कि कोई मेरे से आगे बढ़े या उसका नाम हो। आपको बता दें कि आजमगढ़ के अलावा रामपुर का चुनाव भी सपा के लिए नाक की लड़ाई जैसी बन गया है। यहाँ जेल से रिहा होने के बाद आजम खान ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। सपा की तरफ से इस सीट पर आजम के करीबी असीम रजा को मैदान में उतारा गया है। वहीं बीजेपी ने घनश्याम लोधी को टिकट दिया है। दोनों ही सीटों पर मुकाबला इन्हीं दोनों दलों के बीच बताया जा रहा है।